दोस्तों आप सभी से नमस्कार आप देख रहे हैं फरीदाबाद नियूज मैं धर्विंदर प्रताब सी देखें बहुत मधूर धुन सुनाई दे रही है गीश संगीत एकदम बढ़िया सुनाई दे रहा है धोल नगाडे की आवाज है हार्बोनियम की मधूर धुन है और दिखाते हैं कितनी मधूर थून बज रही है कितना मधूर संगीत बज रहा है वह आपको दिखाएंगे यह देखिए नगाडे पर लगे पड़े है हार्मोनियम पर लगे पड़े है अब बहुत बढ़िया देखें कि इस बढ़िया बजारे मजा आ रहा है तो अब दो दो बहुत ही मज़ेदाराई आगे चलते हैं आगे चलते हैं आगे चलते हैं लोस्तों गीता जैनती महस्तों मनाया जा रहा है फृदबाद सेक्टर बारा हुड़ा कान्वेंशन सेंटर में और यहां पर देखिए इस्टाल वगरा भी लगे हैं तो हम आपको पूरा दिखाएं हैं आप खुद भी आ सकते हैं कि आई अंदर चलते हैं दिखाते हैं किस तरह से गीता जैनती महस्तों मनाया जा रहा है यहां पर देखिर अगली वगरद दिखाओ केमरोंन कितना बढ़िया बना रहे हैं च्छे स्कूली बच्चे हैं देखिए यह रंगोली बढ़ीता से लगे हुए है रंगोली बना रहे हैं इधर भी रंगोली बनी पड़ी है दिखाओ भाई बहुत बढ़ीया लग रहा है दिखाओ कितना बढ़ीया बनाया देखो अंतर च्री गीता जेंती महसो 2020 2020 लिखा हुआ है और बहुत बढ़िया इधर सामने से दिखाओ तो अच्छा लगएगा वैसे तो आपको खुद आना चाहिए नमस्कार जी क्या हले क्या नाम है आपका दिवरा सिंग्ग यहां पर किस तरह से गीता जन्ती महुसों मनाया जारत कुछ बताएंगे आप यहां पर हैं यहां पर बहुत अच्छी तरह से गीता बनाएगी और भी क्या इस्टाल लगे हु असराम बापी जी की विश्टाल लगे हुए वहां से आप कोई भी सामान खरी सकते हैं इसमें दातों का है या वैसी बीमारियों पेट की आपका नाम क्या बताया दिवरा सिंग्ग आईए थोड़ा नीचे चलते हैं नीचे दिखाते हैं पहले उपर दिखा लेते हैं नीच वगर लगी हुई हैं यहां पर और सब में मैसेज लिखा हुआ है कुछ ने कुछ आईए नीचे ही चलते हैं नीचे इस्टाल वगर लगे हैं वो दिखाएंगे आपको हर्यांड सरकार ने पब्लिक के रिए प्रोग्राम और्गनाइज किया है गीता जैनती महस्तो लेकिन पब्लिक सायद पता नहीं है इसलिए लोग कम आए हैं जबकि आना चाहिए संडे है अपने बच्चों के साथ आना चाहिए यहां से बहुत नौलेज मिलेगा बच्चों को सबको ही नौलेज मिलेगा यह देखिए बिटु बजरंगी भी आए दिखाओ भजता बिटु बजरंगी नमस्कार नमस्कार अभी आप लोग भी आगे गीता जैनती महस्तों में क्या कहना चाहते हैं सभी कौन अच्छी है हमारे फर्दवाद में बहुत खुश की बात है कि यहां पर सभी जो लोग यहां पर आए हैं यह दो ने श्टॉल लगाई है और धर्म और संस्कृति की बाते बता रहे हैं तरह तरह की स्टॉल है और बड़क बड़क अच्छा हुआ खुशी हुई और फर्दवाद के लोगों को आना चाहिए अभी साम तक चले गाए एक मिनी यहां भारत की न एक संस्कृत दिखा रहा है अपनी ध्रम से परिजित कर आरा के लगे पड़एं से ओंध है और contemplati वालय ह doubt राप और यानी ऐसा कोस्टाल नहीं है जो भारत के उन्नती को अगरसां ना करता हो लोग अच्छा लगा आपको सही लगना यहां बहुत सुन्दर प्रोगरा आए जादा से जादा लोग आए तो पूले लगाया गया है पर पब्लिक को यहां पर आना चाहिए लेकिन संडे है इसलिए लोग अपने घरों में है जबकि लोगों को संडे को निकलना चाहिए और ऐसे अस्थानों पर अपने बच्चों को लाना है और जिसे कि आपके नियम मजबूत होती जाए जैहिन जैपना अधन्यवाद सर धन्यवाद अधन्यवाद अधन्यवाद यह थोड़ा इस्टाल दिखा देते हैं देखिए यहाँ पर जो भी आ रहा है वो खुश होकर जा रहा है तो यहाँ से इस्टाल सुरू होंगे हम से सुरू कर रहे हैं यह 11 नमबर का है आर्टीय का इस्टाल है बाकी यहाँ पर आएंगे तब आपको अच्छा लाएगा यह जानकारी देंगे भाहिया हम ज्यादा बता तो नहीं पाएंगे यह दस नमबर का इस्टाल है हरियाना इस्टेट इंडिस्टियल एंड एवं इं द्योक बोर्ड का हरियाना यह भी वही है और यह महिला यूम बाल विकास विभाग का इस्टाल है तो यहाँ पर ज्यादा ही रहनक देखने को मिल लई है आकिर यह फरिदाबाद नगर निगम वाले काफी चीजें यहां पर रखे हुए हैं तो महिलाओं के सामान और हाथों से बुने हुए स्विटर हैं और तोपी वगरा और भी तमाम समान होते हैं यहां पर भीड्ट ज्यादा ही है और परी महिला स्वयं सहायता समूह लिखा हुआ है कोई सहायता समूह है कोई संगेठन है नहीं से इन से बाधच्चित करें मैदम थोड़ा साम मैडम से बात अब न कम जो हैं आप से लगा है जो लेडिख यह डियोड़ीट इसे महिने करती है वो इक खंटे करके हम यह इसमान करते हैं सपर से एक ख्रेक अब आप तक है अप यहां जाश्ट संड़े और आप शाम तक आप लोगा सकते हैं और यहां पर जो भी इनके इस्टाल वगरा हैं वो देख सकते हैं तो दोस्तों बहुत बढ़िया गीता जैन्ती समारो मनाया जा रहा है महुस्तों मनाया जा रहा है तो आईए बाहर चलते हैं बाहर कुछ और इस्टाल लगे हैं तो भी आपको दिखाएंगे दोस्तो हम लाइव इसलिए दिखाते हैं ताकि आपको घर बैठे पता चल जाया आखिर किस तरह का प्रोग्राम है किसलिए प्रोग्राम है उसे क्या फायदा हो सकता है क्या जानकारी मिल सकती है यह सब सूचना देने के लिए हम यहां पर आते हैं और आपको अपडेट रखत सब्सक्राइब और उन्रों पॉल्स वाले भी Прिंग खानी और यहां पर को यहां खानेपीने का 2020 přिजिए and भूण यहां पर क्पाइब पर भीरetically को इस नफीत यहां पर शंयानेफरल में उचार्वी यहां और माय वरती हे नी यहां खुमिएंग और यहहां पर खाईये आपको के Biz होें की आथ है कि यहां जो है नम्रुपight यहां देखी खाने पीने कहां परांठे वगरा यहां पर सेक जा रहे हैं परांठे इसेधे यहरे तो हमने आपको पूरा महोस्तों दिखा दिया पूरा प्रोग्राम दिखा दिया अंदर तक दिखा दिया तो यहां पर आप लोग आईए खाईए पीजिए आप सकते हैं और आज शाम तक ये महोसव है और जैसा कि बिट्टू बजरंगी ने बताया करीब चार बजे एक बड़ी रैली आएगी वो रैली देखने लायक होगी तो रैली में भी आप लोग जरूर आएं और इस महोसव में भी जरूर आएं तकि जो सरकार का मकसद है सरकार काफी पैसे कर्च कर रही है ताकि आपकी जागरूकता बढ़े आप हमारे धर्म से हमारी संस्कृती से जूड़े और जो गीता में मैसेज दिया गया है भगवान सिर कृष्ण जो मैसेज दिया था उसको आप समझें और उसी तरीके से आप अपनी लाइफ जीएं सरकार का यही मकसद है फरिदाबाद ने उससे धर्बंदर प्रताब सी नौश कर लिए